हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की रेसिपी है pav bhaji. एकदम मार्केट जैसी pav bhaji घर पे बनाते हैं बिना किसी आर्टिफिशियल कलर के। एकदम मार्केट जैसा टेस्ट आपको घर पे मिलेगा। रेसिपी एंड तक देखिएगा, सारे ट्रिक्स बताऊंगी। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मैं आपके साथ में और भी सारी रेसिपी शेयर कर पाऊँ। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम भाजी के लिए सब्जियों को पका लेते हैं। तो हम कुकर में एक बड़ा चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल इस्तेमाल करेंगे। उसे अच्छे से गर्म होने देंगे और जैसे ही ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हम 1 टीस्पून के करीब जीरा डालेंगे। जीरा जैसे ही अच्छे से ब्राउन हो जाए तब उसमें 1 टीस्पून के करीब pav bhaji masala डालेंगे। pav bhaji masala मैं मार्केट का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो घर पे भी बना सकते हैं। अगर आपको पाव भाजी मसाले की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब इस मसाले के अंदर हम सब्जियां ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे 3 मीडियम साइज़ के आलू, एक गाजर और एक बीटरूट का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इन्हें धो करके अच्छे से इस्तेमाल करें। आप चाहें तो गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट गोभी को आप अलग से बॉईल करके इस्तेमाल करिएगा। अदरवाइज़ गोभी का फ्लेवर जो है बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, तो सारी सब्जियों में सिर्फ गोभी का ही फ्लेवर आएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे और उसके बाद में कम से कम 2 मिनट तक इस मसाले के अंदर इन सब्जियों को भून लेंगे। जैसे ही सब्जियां बहुत अच्छे से भुन जाएगी तब हम क्या करेंगे, इसमें पानी मिलाएंगे। तो 1 ग्लास के करीब मैं इसमें पानी का इस्तेमाल करूंगी। कुकर बंद करके कम से कम 2 से 3 सीटी आने तक इस सब्जियों को अच्छे से पका लेंगे। सब्जियां अच्छे से बॉईल हो चुकी हैं, तो अब हम pav bhaji के लिए ग्रेवी बनाएंगे। तो सबसे पहले कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच ऑयल और एक बड़ा चम्मच बटर डालेंगे। ऑयल के साथ में बटर डालने से क्या होगा ना, बटर जलेगा नहीं। तो जब ये ऑयल और बटर अच्छे से गर्म हो जाएंगे तो इसमें हम 2 मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटे हुए हैं उनको ऐड करेंगे और अच्छे से सॉफ्ट होने तक उनको पका लेंगे। जब प्याज थोड़ा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे ना, तब उसमें हम अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन, जिन्हें मैंने बारीक कूट लिया है बहुत अच्छे से, उसे भी इस्तेमाल करेंगे और इसे बहुत अच्छे से पका लेंगे। जब प्याज लहसुन के अंदर का जो पानी है वो बिल्कुल ड्राई हो जाए तब हम क्या करेंगे, एक बाउल बारीक कटी हुई शिमला मिर्च इसमें डालेंगे। शिमला मिर्च हम बाद में डाल रहे हैं और बिना बॉईल करे हुए डाल रहे हैं, जिससे कि इसका क्रंचीनेस और इसकी फ्रेशनेस है वो pav bhaji में बहुत अच्छी लगती है। तो अब इस प्याज के साथ में हमें शिमला मिर्च को भी बहुत अच्छे से भून लेना है। करीब 2 मिनट हम प्याज के साथ में शिमला मिर्च को भूनेंगे, जिससे कि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। फिर हम इसमें हमारे मसाले ऐड करेंगे। शिमला मिर्च अब अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, तो इस स्टेज पे हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मैं यहाँ पे 2 चम्मच pav bhaji masala डाल रही हूँ और 2 चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और इन्हें डालकर बहुत अच्छे से भून लेना है। कश्मीरी लाल मिर्च से pav bhaji का जो कलर है वो बिल्कुल रेड आएगा, तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें।
अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डालेंगे और इस मसाले को हम करीब 2 मिनट अच्छे से भून लेंगे। जब मसाला बहुत अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें मैं यहाँ पे मटर डाल रही हूँ। मैं यहाँ पे फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो फ्रेश मटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेश मटर को थोड़ा सा बॉईल करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ्रोज़न मटर को कम से कम 2 मिनट तक इसी मसाले के अंदर भून लूँगी। जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें हम सब्जियां जो हमने पहले बॉईल करी थी उसे इसमें ऐड करेंगे। तो उस सब्जियों को मैंने पहले ही कुकर में पोटैटो मैशर की हेल्प से मैश कर लिया है थोड़ा सा, तो उसे हम इसमें ऐड करके और अच्छे से इस मसाले में मिक्स कर देंगे। अभी जो ये मसाला है बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, हमें इसको बहुत पतला बनाना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। तो इसमें कम से कम मैं आधी ग्लास के करीब पानी डालूंगी और अगर हमें और ज़्यादा ज़रूरत लगेगी तो हम और भी डालेंगे, बट फ़िलहाल के लिए मैं आधी ग्लास के करीब पानी डालूंगी और इसे अच्छे से पका लूँगी इस मसाले के अंदर। इस मसाले को हमें बहुत अच्छे से मैश कर लेना है पोटैटो मैशर की हेल्प से, जिससे कि ये मसाला जो है बिल्कुल एक ग्रेवी की तरह लगे। ऐसा नहीं कि अंदर बड़े-बड़े कुछ पीसेस वगैरह हैं, सिर्फ मटर वगैरह दिख सकते हैं, बट आप इस मसाले को बहुत ही अच्छे से मैश कर लें। अभी इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे और इसे बहुत अच्छे से हम पका लेंगे। आपको अगर ग्रेवी बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको पतला या आपको जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए वैसा बना सकते हैं। तो आप इसको बहुत अच्छे से पका लीजिए। अभी मैं आपको ना एक सीक्रेट ट्रिक बताती हूँ। मैंने इसमें अभी तक टमाटर को ऐड नहीं किया है, ना ही टमाटर की प्यूरी ऐड की है, क्योंकि अगर मैं टमाटर पहले ऐड कर लेती ना तो उनका जो खट्टापन है वो अभी तो इतना भुनने के बाद ख़त्म हो जाता। तो हम क्या करेंगे, इस ग्रेवी में अब हम टमाटर की प्यूरी इस्तेमाल करेंगे। 2 टमाटर की प्यूरी मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे और उसके बाद में उसे ढक करके इस ग्रेवी के अंदर 5 से 7 मिनट तक पकने देंगे। इससे क्या होगा, हमारे जो ग्रेवी है उसके अंदर जो खट्टापन और जो चटपटापन है वो बना रहेगा, उससे बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आएगा। ट्रस्ट मी, बहुत अच्छा लगेगा आप इस तरह से अगर बनाएंगे। एक बार इस रेसिपी को आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कम से कम 5 से 7 मिनट के बाद में हमारी जो ग्रेवी है वो बिल्कुल बनके तैयार है। एकदम चटपटी और नाइस सी ये pav bhaji बनके रेडी हुई है। तो हम क्या करेंगे, अब पाव भी बना लेते हैं, साथ में masala pav बनाते हैं इस भाजी के साथ खाने के लिए, जो कि बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लगेगा उसका। मसाला ब्रेड बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एक तवा रखेंगे जो अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद उसमें हम थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। जैसे ही बटर थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, उसमें जो मैंने धनिया पत्ता काटे थे ना वो थोड़े से हम इसमें डालेंगे। अब धनिया पत्ता डालने के बाद में अगर आप चाहें तो pav bhaji masala इस्तेमाल कर सकते हैं, और नहीं तो जो अभी हमने जो ग्रेवी बनाई ना pav bhaji, उसको थोड़ा-सा लेके इस तवे पे डालेंगे और इस बटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे इस masala pav का जो टेस्ट है वो बहुत अमेजिंग आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा ऐसे। तो इस तरह से हम इसको गर्म कर लेंगे और हम हमारे ब्रेड, जो पाव है, जो मार्केट वाला पाव लिया है मैंने, इसको मैं ऐसे सेंटर से कट करूँगी और इस तवे पे अच्छे से इनको दोनों तरफ से सेक लूँगी।
जब दोनों तरफ से ये बहुत अच्छे से सिक जाएगा ना, तो हमारा एकदम अमेजिंग सा टेम्पटिंग masala pav बनके बिल्कुल तैयार है, जो इस pav bhaji के साथ में बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो इस तरह से हमारी pav bhaji बनके रेडी है। आप किसी भी ओकेजन पे, लंच में, डिनर में कभी भी बना के खाइएगा। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। आप मार्केट वाली pav bhaji भूल जाएंगे, ट्रस्ट मी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे, थोड़ी भी अच्छी लगे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you.